जब रिसेशन आता है, तब सोने के भाव बढ़ जाते हैं। जब वॉर होता है तो सोने के भाव बढ़ जाते हैं। जब स्टॉक मार्केट गिरता है तो लोग पैसा निकालकर सोने में लगाते हैं, जैसा कि हमने पेंडेमिक के दौरान भी देखा। इन शॉर्ट, जब भी दुनिया में अनस्टेबिलिटी आती है तो सबको सेफेस्ट इन्वेस्टमेंट सोना ही लगता है। आजादी के बाद 1950 में 99 था 10 ग्राम सोने का भाव, 2000 में बढ़कर ये हो गया 4400 रुपए और आज है 58,000 रुपए। है ना जबरदस्त रिटर्न्स? और अगर फाइनेंशियल टफ सिचुएशंस देखी जाए, जैसे कि 2008 से 10 का रिसेशन, तो ऐसे टाइम में gold में रिटर्न्स और बढ़ जाते हैं। 2007 में 10,800 था gold का प्राइस, जो रिसेशन की वजह से बढ़कर 2010 में 18,500 हो गया। तीन साल में 10 ग्राम सोने की कीमत लगभग 8,000 रुपए बढ़ गई, या ये कहा जाए इसने तीन साल में 65 टू 70% रिटर्न दिया। तो सोने को क्या इतना खास बनाता है? दुनिया में इतने metals मौजूद हैं, पर क्यों सदियों से लोग सोने में ही इन्वेस्टमेंट सेफ और अच्छा समझते हैं? Hello and welcome to all things curious. आइए देखते हैं क्यों सोना है इतना कीमती। एंशिएंट टाइम से ही सोने को इंपॉर्टेंस दी गई है। सोने का यूज करेंसी के रूप में jewellery और मूर्तियां बनाने के लिए किया जाता रहा है। पहले लोग बिजनेस के लिए बार्टर सिस्टम का उपयोग करते थे, जिसमें एक सामान के बदले दूसरा सामान दिया जाता था। अगर एक के पास चीनी है और दूसरे के पास चावल, तो वो थोड़ी चीनी देकर अपने लिए चावल ले सकता था। पर इसके बाद सिक्कों को बिजनेस के लिए यूज किया जाने लगा। पर इतने सारे metals अवेलेबल थे, फिर भी सोने को सबने क्यों पसंद किया? क्या आपको साइंस क्लास में पढ़ी पीरियोडिक टेबल याद है? पीरियोडिक टेबल में दुनिया में मौजूद सभी एलिमेंट्स लिस्टेड हैं और इसकी मदद से हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि सब एलिमेंट्स में से सोने को ज्यादा इंपॉर्टेंस क्यों मिली। अब हम इसमें से लिक्विड और गैस एलिमेंट्स को हटा देते हैं, क्योंकि इन दोनों से ही करेंसी बनाना पॉसिबल नहीं है फॉर ऑब्वियस रीजंस। इनको कैरी करना एक मुश्किल काम है। अब हम आते हैं अगली कैटेगरी पे, अल्कलाइन metals. अल्कलाइन metals बहुत ज्यादा रिएक्टिव होते हैं। आप में से कई ने स्कूल में पानी की एक डिश में सोडियम या पोटेशियम डालकर एक्सपेरिमेंट किया होगा। ये पानी की सरफेस पर इधर-उधर जाते हैं और फिर पॉप कर जाते हैं। हम में से कोई भी ऐसी एक्सप्लोसिव और डेंजरस करेंसी नहीं चाहेगा। अब इसके बाद आती है बारी रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स की, जैसे थोरियम, यूरेनियम और प्लूटोनियम, जिन्हें हम ऑब्वियसली बाहर कर सकते हैं। नेक्स्ट कैटेगरी है रेयर अर्थ एलिमेंट्स। इनको केमिकली एक दूसरे से अलग समझ पाना मुश्किल है, इसलिए आप कभी भी नहीं जान पाएंगे कि आपकी जेब में था क्या। हमारे पास कुछ सस्टेनेबल एलिमेंट्स भी हैं, जैसे कि टाइटेनियम और जिरकोनियम, पर इनके साथ समस्या ये है कि उन्हें गलाना बहुत मुश्किल है। इससे पहले कि आप इन एलिमेंट्स को उनके ओर से निकालना शुरू कर सकें, आपको अपनी भट्टी को 1000 डिग्री सेंटीग्रेड के टेम्परेचर पर ले जाना होगा और एंशिएंट टाइम्स में ऐसी फैसिलिटीज थी ही नहीं।
एल्यूमिनियम को पहले निकालना मुश्किल था और इसके साथ ही ये सिक्का बनाने के लिए बहुत ही कमजोर है। इसके अलावा ऐसे भी कुछ एलिमेंट्स हैं जो स्टेबल नहीं हैं। अगर वो पानी या हवा के कांटेक्ट में आते हैं तो ऑक्सीडाइज हो जाते हैं और फिर खराब हो जाते हैं। लोहे यानी आयरन को देखिए, अगर सोचा जाए तो ये करेंसी के लिए काफी अच्छी चॉइस है। इसे चमकाकर सुंदर पॉलिश किया जा सकता है। समस्या है जंग की। जब तक आप इसे पूरी तरह से सूखा नहीं रखते, इसमें जंग लगता रहेगा। हम इसी आधार पर लेड और तांबे यानी कॉपर को भी हटा सकते हैं। दोनों को ही करोजन का खतरा है। कई सिविलाइजेशंस ने इन दोनों को ही पैसे के लिए इस्तेमाल किया, लेकिन ये करेंसीज नहीं चली। अब बचे हैं केवल आठ दावेदार: platinum, palladium, rhodium, iridium, osmium, ruthenium और हम सबके फेवरेट सोना और चांदी। इन सबको नोबल एलिमेंट्स के रूप में जाना जाता है। नोबल क्योंकि वे अलग खड़े होते हैं, ये दूसरे एलिमेंट्स के साथ मुश्किल से ही रिएक्ट करते हैं। ये सभी बहुत आसानी से अवेलेबल नहीं है, जो कि करेंसी के लिए एक इंपॉर्टेंट कंडीशन है। अगर लोहे में जंग ना भी लगे तो भी ये पैसे के लिए एक अच्छा ऑप्शन नहीं बनेगा, क्योंकि इसकी अवेलेबिलिटी बहुत ज्यादा है, जिसकी वजह से आपको इसके बहुत बड़े सिक्के ले जाने होंगे, जो कि एक मुश्किल काम है। अब चांदी और सोने को छोड़कर सभी नोबल एलिमेंट्स के साथ आपको इससे उलट समस्या आएगी। ये इतने रेयर हैं, आपको बहुत ही छोटे सिक्के मिलेंगे जिन्हें आप आसानी से खो सकते हैं। इसके साथ इन्हें निकालना भी बहुत मुश्किल है। प्लैटिनम को गलाने के लिए तापमान 1768 सेंटीग्रेड होता है। तो अब एंड में हमारे पास केवल दो एलिमेंट्स बचते हैं, चांदी और सोना। दोनों रेयर हैं, लेकिन बहुत ज्यादा रेयर भी नहीं। दोनों को गलाने के लिए औरों की तुलना में कम टेम्परेचर चाहिए, जिसकी वजह से इन्हें सिक्के और jewellery में बदलना आसान होता है। पर चांदी के साथ एक प्रॉब्लम है। हवा में जो थोड़ी मात्रा में सल्फर होता है उसके साथ ये रिएक्ट करती है और इसी वजह से सोना ज्यादा Important हो जाता है। तो इस सबसे हमें ये पता चलता है कि सोना कीमती होने का कारण ये है कि ये केमिकली रिएक्ट नहीं करता। आपको पता है कि हजार साल बाद भी आपकी सोने की चीज अच्छी कंडीशन में किसी म्यूजियम में सेंटर ऑफ अट्रैक्शन होगी। और इन्हीं सब वजह से एंशिएंट सिविलाइजेशन से ही लोगों ने रियलाइज किया कि सब एलिमेंट्स में से सोना ही सबसे सही मेटल है करेंसी और jewellery के लिए। एक करेंसी की अपनी कोई वैल्यू नहीं होती। इसे वैल्यूएबल हम एज अ सोसाइटी बनाते हैं, इसे एक्सेप्ट करके और इसे इंपॉर्टेंस देकर। एक करेंसी को स्टेबल और पोर्टेबल होना चाहिए, ना कि एक्सप्लोजिव, और ये काफी रेयर होना चाहिए। आपको आश्चर्य होगा ये जानकर कि दुनिया में कितना कम सोना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो do like and share. For more such informative videos, do subscribe to our channel. Thanks for watching. See you in the next video. Bye bye.